जय हिंद साथियों, आज के क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आशा करते हैं जहां भी होंगे मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। आज के सेशन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज हम लोग क्या सीखेंगे, बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, आज का सेशन में हम लोग जो चीजें सीखने जा रहे हैं वो एग्जाम के दृष्टि से इतना इंपॉर्टेंट है जिसका जवाब नहीं है। अब ये क्वेश्चन को कैसे यहाँ पे फिट करना है, ये सबसे बड़ी मतलब समस्या होती है। अब कहते हैं ना कि घोर के नहीं पिलाया जाता है, देखिए आज घोर के पिलाते हैं हम कैसे, ठीक ना, एक के बार में दिमाग में फिट हो जाएगा। दो ऐसा कॉमन चीज बताएंगे जिसके बारे में आप हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, तो अब कंफ्यूज रहने की आवश्यकता नहीं है, टोटली कंफ्यूजन हम दूर करेंगे। ओके, देखिए एक चीज सबसे पहले समझिए, इसको स्टार्ट करने से पहले देखिए सबसे पहले टॉपिक पर चर्चा कर लेते हैं, वीर्य और वीर्य के कार्य क्या होता है। लेकिन दो पॉइंट हम बोले हैं, देखिए यहां पे वीर्य शुक्राणु, कितने सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो समझते हैं कि ये वीर्य भी और ये शुक्राणु भी दोनों के दोनों एक ही होते हैं। मेरे दोस्त, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हम एक एक पॉइंट पर चर्चा करेंगे और आज के आज के बाद ये कंफ्यूजन आपके दिमाग में कभी नहीं रहेगा। ओके, चलिए देखते हैं इन दोनों के बीच क्या चीज कॉमन होता है उनको देखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग समझने का कोशिश करते हैं ये वीर्य क्या होता है। देखिए यहां पर लिखे हुए हैं, सबसे पहले वीर्य का इंग्लिश क्या होता है, सीमेन होता है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक ना। संभोग के समय जब पुरुष चरम सीमा के आनंद का अनुभव करता है, देखिए ये जो पॉइंट है, कितने लोग इस पॉइंट को बोलने में क्या करते हैं, शर्माते हैं, कतराते हैं। अरे भाई, जब विषय में दिया हुआ है, सिलेबस में दिया हुआ है, परीक्षाओं में पूछ रहा है, तो फिर इसमें शर्म शर्म नाम का कौन सा चीज है, ठीक ना। तो देखिए हम एक एक चीज को तोड़ करके कैसे बताते हैं, जाइएगा मत कहीं, ठीक ना। पूरा वीडियो तो आप लोग देखते नहीं हैं, जब तक पूरा वीडियो नहीं देखिएगा इसके बारे में हम क्या क्या बताने वाले हैं कैसे समझ पाइएगा, ठीक ना। तो पूरा वीडियो को देखने का कोशिश कीजिए, हर चीज क्लियर हो जाएगा यहां से, दिमाग से, ठीक ना। देखिए संभोग का मतलब होता है जब मेल एंड फीमेल दोनों आपसी संबंध में आते हैं, ठीक ना। यानी कहने का मतलब क्या है, संभोग के समय यानी सेक्स के टाइम में जब पुरुष होते हैं चरम सीमा का आन, चरम सीमा के आनंद का अनुभव करते हैं, ठीक ना, तब उसके सीसन से यानी जब जो उसका लिंग होता है ना, लिंग का जो मुख होता है उसमें से क्या होता है, एक सफेद तरल पदार्थ निकलता है।
तो ये चरम सीमा की बात बोल रहा है तो सेक्स के टाइम में बोल रहा है, ठीक ना। तो कहने का मतलब कब, मेल एंड फीमेल। तो जो सफेद और तरल पदार्थ होता है योनि में यानी कि भेजाइना में स्थानांतरण यानी कि स्खलन होता है, स्खलित होता है, जाता है, ठीक ना, इस तरल पदार्थ को हम वीर्य कहते हैं। तो रे भाई जब वीर्य इसे कहते हैं तो हमने तो सुना है कि शुक्राणु होते हैं, शुक्राणु से ही क्या होता है, निषेचन की क्रिया संपन्न होती है। तो कहने का मतलब एक गलत होगा एक सही होगा, यही ना कंफ्यूजन होगा। लेकिन ना दोनों में ना कोई गलत है ना कोई सही है, इनके बीच की जो मतलब क्या है माइनर सा मतलब जो अंतर है उसको जानने का हम लोग प्रयास करेंगे, ठीक ना। देखिए हमने पढ़ा कि शिशन मुख से क्या होता है, एक तरल पदार्थ हो जाए सफेद होता है, वो क्या होता है, स्खलित होता है योनि में, ठीक ना, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वीर्य बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन बना है शुक्राणु, शुक्राणु किसको बोलते हैं, देखिएगा ध्यान से समझने का कोशिश कीजिएगा। आप देखे होंगे इस प्रकार का कोई स्ट्रक्चर देखे होंगे, इसे हम लोग बोलते हैं शुक्राणु बोलते हैं। देखिए शुक्राणु है, बट शुक्राणु से पहले उसके ऊपर एक पतला झिल्ली के आकार का एक आवरण बना होता है, ठीक ना, उसे हम लोग वीर्य बोलते हैं। इसके ऊपर एक आवरण सा बना होता है व्हाइट व्हाइट करके, ठीक ना, उसे हम लोग वीर्य बोलते हैं। और जो शुक्राणु होता है वीर्य के अंदर रहता है, जो वीर्य होता है ना, वीर्य के अंदर क्या होता है, शुक्राणु होता है। तो इस चीज को कंफ्यूज मत होइए, वीर्य एक ही है शुक्राणु एक ही है, नहीं, वीर्य उसके ऊपर का एक लेयर होता है और शुक्राणु उसके अंदर पाया जाता है। और वो जो शुक्राणु होता है वो शुक्राणु अपना पोषण इस वीर्य से ही क्या करता है, प्राप्त करता है। तो वीर्य क्या होता है, शुक्राणु क्या होता है, हमें आशा करते हैं मतलब ये चीजें आप अच्छा समझ गए होंगे कि जो शुक्राणु होता है जो अंदर वाला होता है और जो वीर्य होता है वो क्या होता है, बाहर वाला आइटम होता है, ठीक है। अभी आप जान गए कि वीर्य क्या होता है, ठीक ना। जब मेल और फीमेल संभोग करते हैं, ठीक ना, तो एक चरम चरम आनंद का अनुभव करते हैं। और उस समय पुरुष के लिंग से क्या होता है, एक गाढ़े चिपचिपे द्रव का स्रावण होता है, जो कहाँ पे होता है, वेजाइना में होता है, यानी कि योनि में होता है। अब वही तरल पदार्थ को हम लोग क्या बोलते हैं, वीर्य बोलते हैं। और उसी वीर्य के अंदर जो चीजें होती है ना, उसे हम लोग शुक्राणु बोलते हैं। और ऊपर का जो लेयर होता है उसे क्या बोलते हैं, वीर्य बोलते हैं। ओके, कुछ कार्य होता है वीर्य का, उसे भी देख लेते हैं। वीर्य एक तरल माध्यम का कार्य करता है जिससे शुक्राणु स्त्री के योनि में सुरक्षित स्थानांतरित किए जाते हैं। ये ऊपर का जो लेयर होता है ना, एक माने चिपचिपा द्रव होता है जो कि बहुत चिकना होता है, और इसी चिकनाहट के चलते जो गर्भाशय ग्रीवा के पास ये शुक्राणु यानी कि वीर्य जाता है, वो बड़ा ही आसानी से क्या करता है, अपने माद, अपने रास्ते को तय करता है और फेलोपियन ट्यूब तक पहुंच जाता है। क्लियर हुए ना? तो देखिए यह क्या है, वीर्य क्या करता है, शुक्राणु को सुरक्षित स्थानांतरित यानी कि एक जगह से दूसरे जगह जाने में मदद करता है। ओके, यह शुक्राणुओं का पोषण करता है। अभी आप लोग बताए हैं कि ऊपर का जो ये लेयर होता है इसे हम लोग वीर्य बोलते हैं ना, यह शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करता है, ठीक ना, और उन्हें सक्रिय रखता है यानी तेज माने चालू रखता है, और इस प्रकार शुक्राणु चलायमान रहते हैं यानी कि चलने के लायक रहते हैं। अच्छा एक बात बताइए, पोषण आवश्यक है कि नहीं है? पोषण इतने आवश्यक है कि पोषण से ही तो सब लोग जीवित है, तो ये भी शुक्राणु जो है पोषण से ही क्या है, जीवित है, ठीक है। अब देखते हैं आगे, चलिए देखते हैं। यह क्षारीय होता है, जो वीर्य है ना वो क्या होता है, क्षारीय होता है, इसलिए यह नर की यूरेथ्रा तथा मादा की योनि में मूत्र की अम्लीयता को कम करता है। अगर यह अम्लीयता अगर कम नहीं करेगा, देखिए पहले समझने की कोशिश कीजिए, यह क्षारीय होता है, यह मतलब कौन सी, वीर्य जो होता है वो क्षारीय होता है, ठीक ना, इसलिए यह नर की यूरेथ्रा तथा मादा की योनि में मूत्र की अम्लीयता को कम करता है। अगर अम्लीयता को कम नहीं करेगा तो यह शुक्राणु क्या होगा, सुरक्षित फेलोपियन ट्यूब में नहीं पहुंच पाएगा और वहीं पे क्या हो जाएगा, वो डेड कर जाएगा। इतनी ज्यादा अम्लीय वहां पे क्या होता है, अम्लीयता होती है। नहीं जैसे उपग्रंथियों के स्राव से योनि मार्ग चिकना और नम हो जाता है, जिससे मैथुन में क्या होता है, सुविधा मिलती है। यानी कि ये जो चिपचिपा द्रव स्रावित होते रहता है, यह माध्यम को क्या करता है, गर्भाशय ग्रीवा को क्या करता है, एक चिकनाहट प्रदान करता है। और वही चिकनाहट क्या करता है, सेक्स के टाइम में, मैथुन क्रिया के समय में क्या करता है, वो सुविधा देता है, ठीक ना। तो इसके चलते ए, मतलब क्या होता है, मैथुन क्रिया के समय परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता है, ठीक ना, क्योंकि क्या करता है, वो माध्यम को चिकना बना देता है, ठीक ना। तो यह था हम लोग का वीर्य और वीर्य के कार्य था। तो वीर्य और शुक्राणु में जो अंतर होते हैं अभी आप लोग समझे कि वीर्य जो होता है ऊपर वाला लेयर होता है, उसके अंदर शुक्राणु होता है, और इसी वीर्य को अपने क्या करता है, माध्यम बनाता है पोषण के लिए, ठीक ना। यह चिकना होता है, चिपचिपा होता है, ठीक ना, और भी बहुत सारे कॉमन चीज बताए, ठीक ना, और सुरक्षित स्थानांतरित करने में मदद भी करता है। तो ये था वीर्य और वीर्य के कार्य। I hope कि आप लोग अच्छा तरीका से समझे होंगे। तो अच्छा तरह से समझे होंगे तो कमेंट बॉक्स में एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिएगा कि आपको समझ में आया है या नहीं है, ठीक ना। ये क्वेश्चन एग्जाम के दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लास टेंथ में पूछ लेता है बायोलॉजी में और class 12 में तो पूछबे करता है, ठीक ना। तो आज के लिए दीजिए मुझे इजाजत, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए एनर्जी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।